हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। तो पिछले वीडियो के अंदर हमने डिस्कशन किया था स्पीसीज एंड स्पेसिएशन को, कि कैसे नई स्पीसीज हैं वो डेवलप होती हैं। अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा है, ऊपर आई बटन पे लिंक है, वहां से जाकर के आप उस वीडियो को देख सकते हैं। आज के वीडियो के अंदर हम डिस्कशन करेंगे evolution and classification, जो कि कंसेप्ट है आपकी एनसीईआरटी का, पूरा डिटेल में आपकी एनसीईआरटी में दिया गया है। हम इसको स्टेप बाय स्टेप समझेंगे कि क्या आखिर उस पूरे पैराग्राफ के अंदर गिवन है। सबसे पहले हम बात करते हैं evolution के बारे में। evolution का जैसा कि आपको पता है कि ये जो सारी दुनिया है वो एक छोटी सी सेल से बनी है। सबसे पहले एक सेल डेवलप हुई और उसके बाद ये पूरी जो दुनिया है वो डेवलप हुई। इसका मतलब एक सेल से, एक सिंगल सेल से बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स हैं वो डेवलप हुए हैं धीरे धीरे। तो इनके बीच जो चेंजमेंट आया है, इन स्पीसीज में लगातार एक चेंजमेंट आया है, एक बैक्टीरिया से लेके मंकीज का बनना, उन मंकीज के बाद हमारा बनना, ये सारा जो चेंजमेंट आया है, इन सब स्टडीज को हम क्या कहते हैं, evolution कहते हैं। यानी लगातार जो चेंज आते हैं from one generation to another generation, environmental factors की हेल्प से, नेचुरल सिलेक्शन की हेल्प से, इस सब को स्टडी करने करने को ही हम क्या बोलते हैं, evolution बोलते हैं। ये बात तो हम पहले पढ़ चुके हैं। अब यहाँ पे बात आती है classification. classification की सबसे पहले जरूरत ही क्यों है? देखिए यहाँ पे आप एक एग्जांपल लीजिए छोटा सा कि आप किसी एक शॉप पर जाते हैं, वो जो शॉप है वो यहाँ पे उसके पास साबुन मिलते हैं, उसके पास टूथपेस्ट मिलती है, उसके पास कुरकुरे, चिप्स, ये सारी चीज़ें उसके पास मिलती हैं। एक शॉप है बेसिकली और उसमें ये सारी चीज़ें अवेलेबल हैं। अब अगर आप जब जाते हैं तो आप बोलते हैं कि एक मुझे कोई सोप देना, कोई साबुन देना, तो वो यहाँ पे पर्टिकुलर एक जगह पे जाता है और वहां से निकाल के आपको दे देता है। वैसे ही आपने कहा कि मुझे चिप्स चाहिए, तो फिर से वो एक किसी एक पर्टिकुलर जगह पे जाता है और वहां से निकाल करके ले आता है। मतलब चीजों को उसने क्या किया हुआ है, क्लासीफाई किया हुआ है, मतलब अलग अलग पार्टीशंस में बांटा हुआ है। सोचो अगर वो सारी चीजों का एक जगह पे ढेर लगा दे, साबुन भी वहीं पे पड़े हैं, चिप्स वहीं पे पड़े हैं, कुरकुरे उधर ही पड़े हैं, बिस्किट्स वहीं पे हैं, सारे सारी ग्लोसरी, सारे ऑयल, सब कुछ वहीं पे रखा हुआ है, तो कैसे वो उन चीज़ों को फाइंड करेगा और कैसे आपको प्रोवाइड करवा पाएगा, कितना समय लगेगा सोचिए। तो classification हमारी हेल्प करता है स्टेप बाय स्टेप चीज़ों को समझने में कि कैसे और कितने टाइप के चेंजेस हैं वो हमारे सामने इन ऑर्गेनिजम्स के अंदर आए, और एक साथ हम एक ग्रुप को पढ़ सकते हैं। जैसे कि अगर हम सिंपली बात करें मल्टी सेलुलर की, तो मल्टी सेलुलर के लिए हमें पढ़ने के लिए अलग अलग, जैसे हमें हमारी ह्यूमन बॉडी क्या है, मल्टी सेलुलर है, तो हमें ह्यूमन्स को पढ़ना। फिर हमने काउज काउज जो गायें हैं वो क्या है, वो भी मल्टी सेलुलर है, उनको हमें पढ़ना। तो ऐसे तो डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के ऑर्गेनिजम्स को हमें पढ़ना पड़ेगा। लेकिन हमने अगर सीधा एक ही बोला कि मल्टी सेलुलर, तो उसमें सारे आ गए, जितने भी मल्टी सेलुलर हैं सभी आ गए। हमने बोला यूनिसेलुलर, मतलब एक सेल से जो बने हैं, तो सारे ऑर्गेनिजम्स जो कि एक सिंगल सेल से बने हैं वो सभी के सभी उसके अंदर आ गए। तो चीज़ों को हमें अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट जगह पे नहीं पढ़ना पड़ता। हम एक ग्रुप को पढ़ सकते हैं जिससे उस ग्रुप में प्रेजेंट सारे जो ऑर्गेनिजम्स हैं उनकी कैरेक्टरिस्टिक्स हमें पता चल जाती हैं। जैसे नाइन्थ क्लास में आपने पढ़ा था एम्फीबिया के बारे में, एम्फीबियंस कौन होते हैं, जो कि अर्थ पे भी रहते हैं, जो कि आपके पास सी में भी रह सकते हैं, यानी वाटर में भी रह सकते हैं, जैसे कि मेंढक है, फ्रॉग। अब वो यहाँ पे रह सकता है, अर्थ पे भी रह सकता है और साथ ही पानी के अंदर भी रह सकता है, दोनों जगह पे रह सकता है। ये क्या हो गया, एक एम्फीबिया हो गया। ऐसे बहुत सारे एम्फीबिया होते हैं, तो एक ग्रुप हो गया। जैसे कोई बोलेगा एम्फीबिया, हम समझ जाएंगे कि हाँ ये वो सारे ऑर्गेनिजम्स हैं जो कि अर्थ पे भी रहते हैं और पानी के अंदर भी सर्वाइव करते हैं। ठीक ऐसे ही कोई भी एक जो ग्रुप है उसको हम ग्रुप, जितने भी सारे चीज़ें हमारे पास हैं, चाहे वो प्लांट्स हों, चाहे वो हम हमारे पास एनिमल्स हों, उन सबको हम किन्हीं ना किन्हीं ग्रुप्स के अंदर डिवाइड कर लें, तो हम उनको क्लासीफाई कर लें ताकि उनको पढ़ना हमारे लिए आसान हो जाए। तो classification का सीधा सीधा मतलब यही है कि ऑर्गेनिजम्स को, प्लांट्स को, एनिमल्स को, सभी को एक छोटे छोटे ग्रुप्स में, सब ग्रुप्स में डिवाइड कर देना according to basis of their hierarchy of certain characteristics. कहने का मतलब, हायरार्की का मतलब यहाँ पे क्या हुआ, हायरार्की का मतलब है कि एक बढ़ते हुए क्रम में या फिर एक घटते हुए क्रम में, मतलब क्रम वाइज किसी चीज को यहाँ पे हम लगा करके अगर ग्रुप्स उसके बना लें, एक एग्जांपल से हम इसको समझेंगे कि कैसे, तो इसको हम क्या बोलेंगे, classification. जो आपकी एनसीईआरटी में जो एग्जाम्पल लिया गया है वो सबसे पहले एक सेल का लिया गया है, यानी हमारे पास सबसे पहले ये जो दुनिया बनी तब क्या थी, एक सेल बनी होगी। सबसे पहले एक सेल बनी। ओरिजिन ऑफ लाइफ तो हम पढ़ ही चुके हैं, मिलर एक्सपेरिमेंट क्या था आ, वो आप जाकर के उस वीडियो को भी देख सकते हैं। तो वहां से एक सेल क्रिएट हुई होगी। अब सेल है उसको भी हम दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। भाई सेल तो बहुत सारी हैं, फिर उस सेल के अंदर दो पार्ट में हमने उसको डिवाइड कर लिया। पहला एक ऐसी सेल जिसके अंदर न्यूक्लियस है और दूसरी एक ऐसी सेल जिसमें न्यूक्लियस नहीं है। वैसे नाइन्थ में आप पढ़ चुके हैं कि जिस सेल में न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है उसको हम क्या कहते हैं, यूकैरियोटिक सेल कहते हैं, और जिसमें न्यूक्लियस नहीं प्रेजेंट होता है उसको हम क्या कहते हैं, प्रोकैरियोटिक सेल कहते हैं। सेल को हमने दो टाइप्स में डिवाइड कर लिया। अब आप सभी जानते हैं कि बैक्टीरियाज में जो सेल होती हैं वो प्रोकैरियोटिक सेल होती हैं, इसलिए बैक्टीरियाज को प्रोकैरियोट्स कहा जाता है। हमारे अंदर जो सेल है वो यूकैरियोटिक सेल है। अब ऐसा तो है नहीं केवल हमारे अंदर ही यूकैरियोटिक सेल है, इतने सारे ऑर्गेनिजम्स हैं, सभी के अंदर, बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स के अंदर, बहुत सारे एनिमल्स के अंदर, बहुत सारे प्लांट्स के अंदर यूकैरियोटिक सेल है जिनमें न्यूक्लियस पाया जाता है। तो फिर उनको और आगे डिवाइड कैसे करें, मैंने बताया था ना हायरार्की, मतलब हायरार्कीज का मतलब क्या हुआ, एक बढ़ते हुए क्रम में हम चल रहे हैं। देखिए सेल से हम कहाँ आ गए, दो टाइप की सेल में आ गए। अब दो टाइप की सेल से और आगे हम चलेंगे। अब इन यूकैरियोटिक सेल्स को हम बांट देंगे according to कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ ऑर्गेनिज्म, जैसे कि अब कुछ ऑर्गेनिजम्स हैं वो सिंगल सेल से बने होंगे, केवल एक ही सेल से बने होंगे, और कुछ ऐसे ऑर्गेनिजम्स होंगे जो बहुत सारी सेल से बने होंगे, जैसे कि हम लोग हैं ही, आपको पता है, ठीक है। सिंगल सेल से बहुत छोटे छोटे, जैसे अमीबा है, न्यूक्लियस तो उसमें होता है पर सिंगल सेल से बना है, तो यूनिसेलुलर और मल्टी सेलुलर इसमें हमने डिवाइड कर दिया। मतलब एक क्रम लेके चल रहे थे, सेल से दो टाइप की सेल हमने देखी, फिर उन दो सेल के बाद हमने फिर आगे एक और ग्रुप में डिवाइड कर दिया हमने यूकैरियोट्स को। अब ये कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ ऑर्गेनिजम्स हो गई, तो एक कॉम्प्लेक्स है बहुत ज्यादा इसकी एक की बॉडी डिजाइन, जिसको हमने मल्टी सेलुलर कहा, जो बहुत सारी सेल से बना, और दूसरा हमने क्या कहा, जिसको हमने कहा यूनिसेलुलर, जो कि एक सिंगल सेल से हमारे पास बना था। अब हमें आगे मल्टी सेलुलर को भी डिवाइड करना है, कैसे करें? मोड ऑफ न्यूट्रिशन के अकॉर्डिंगली, यानी कैसे वो अपना खाना बनाते हैं, कैसे अपना खाना खाते हैं, इसके अकॉर्डिंगली भी हम आगे इसको बांट सकते हैं। ऑटोट्रोप्स, हिटरोट्रोप्स पढ़ चुके हैं आप। तो जो ऑर्गेनिजम्स अपना खाना यानी डायरेक्टली सनलाइट से ही बना लेते हैं, फोटोसिंथेसिस के थ्रू बना लेते हैं, वो कौन से हो गए? ऑटोट्रोप्स हो गए। तो ये ग्रुप हो गया ना भाई। जैसे मैंने बोला ऑटोट्रोप्स, आपको बहुत सारे प्लांट की इमेज नजर आ गई। हाँ, सारे प्लांट्स कैसे हैं? ऑटोट्रोप्स, अपना खाना खुद बनाते हैं। जैसे मैंने बोला हेटेरोट्रोप्स, अब बहुत सारी इमेज आ रही है भाई, लोइन भी है, हम ह्यूमन्स भी हैं, काउज हैं, बफेलोज हैं, बर्ड्स हैं, सारे तो हेटेरोट्रोप्स हैं, सारे तो दूसरे पे डिपेंडेंट हैं अपने खाने के लिए। फिर से इसको बांटना पड़ेगा, तो इसको फिर से हमने दो पार्ट के अंदर डिवाइड किया इसकी बॉडी स्ट्रक्चर के बारे में। एक ऐसे हैं जो एंडोस्केलेटन रखते हैं, एक ऐसे हैं जो एक्सोस्केलेटन रखते हैं। स्केलेटन का मतलब क्या होता है? कंकाल, आपकी बॉडी का ढांचा। तो कुछ ऐसे ऑर्गेनिजम्स हैं जिनकी बॉडी का ढांचा है, जिनका स्केलेटन है, कंकाल है, वो बाहर होता है। कुछ ऐसे ऑर्गेनिजम्स हैं, कुछ ऐसे एनिमल्स हैं जिनकी बॉडी के अंदर स्केलेटन होता है। सबसे बड़ा एग्जाम्पल तो हम लोग खुद ही हैं। ह्यूमंस के अंदर आप कंकाल बाहर देखते हैं क्या? कंकाल बॉडी के अंदर होता है। जैसे बफेलो का एग्जाम्पल ले लो, टाइगर का एग्जाम्पल ले लो, जैसे फोक्स, लोमड़ी, इनका इनका एग्जाम्पल ले लो। ये सारे के सारे इनके कंकाल बॉडी के अंदर है, ना कि बाहर है, नहीं है। अच्छा, दूसरा एक्सोस्केलेटन है। एक्सोस्केलेटन से मतलब क्या हुआ कि उनकी बॉडी के बाहर उनका स्केलेटन है, कंकाल जो उनकी बॉडी का है, जो ढांचा है उनकी बॉडी का, उनकी बॉडी से बाहर है। जैसे कि जो स्नेल्स हमारे पास होते हैं, स्नेल्स कौन होता है? केचुआ। उसको अगर आप देखेंगे ना तो उसकी, उसका जो कंकाल है, उसका जो स्केलेटन है, वो उसकी बॉडी के बाहर होता है, ठीक। तो इस तरह से हमने दो ग्रुप में डिवाइड कर दिया। फिर अब जो स्केलेटन जिनकी बॉडी के अंदर है उसके अंदर भी फिर से डिवाइडेड आप इनको कर सकते हैं। जैसे कि हम लोग हैं ह्यूमंस, तो वो तो अलग तरह के हो गए, लोइन है वो एक अलग तरह का यहाँ पे एनिमल हो गया। तो हम हमारे अंदर भी तो काफी सारी सिमिलरिटीज डिसिमिलरिटीज हैं जिनके बॉडी के अंदर स्केलेटन है। तो आगे इसको और ज्यादा फर्दर आप डिवाइड कर सकते हैं।
मतलब कहने का मतलब है एक हेयर आर्की, हेयर आर्की आपका क्या हो गया कि क्रम है, एक क्रम है लगातार कि इसके बाद ये, फिर इसके बाद ये, फिर इसके बाद ये, और डिवाइड करते करते हम एक छोटे से ग्रुप में ले आएंगे। पहले ग्रुप्स में डिवाइड करेंगे और फिर उसको सब ग्रुप यानी एक छोटे से ग्रुप के अंदर इसको बनाते बनाते हम ले आएंगे, मतलब ताकि हम एक छोटी सी छोटी चीज को भी स्टडी कर सके। मतलब ऐसा ना हो कोई बच जाए। भाई जैसे कोई बोला मल्टी सेलुलर, हमें कोई मल्टी सेलुलर के बारे में बता के चला गया कि भाई हाँ मल्टी सेलुलर वो होता है, अ, जिसमें बहुत सारी, अ, सेल से मिलके जिसकी बॉडी बनती है, बहुत सारे टिश्यू होते हैं। तो हमने सोचा हाँ यार मल्टी सेलुलर तो समझ आ गया। थोड़े टाइम बाद हमें दिक्कत आई कि यार इंसान भी मल्टी सेलुलर है और टाइगर भी मल्टी सेलुलर है, तो इन दोनों के बारे में, इनकी दोनों की करैक्टरिस्टिक तो अलग-अलग है। उसके तो फोर लिम्स हैं, पंजे हैं, वो अलग तरह के पाए जाते हैं, अ, हमारे हैं वो अलग तरह के पाए जाते हैं, हमारे हाथ अलग तरह से काम करते हैं, उनकी बॉडी अलग तरह, वो चार, चार पैर पे चल रहे हैं, हम लोग दो पैर पे चल रहे हैं, तो, तो अलग डिजाइन हो गया ना। इनमें भी फिर क्या है, कॉम्प्लेक्सिटी है आगे आगे चल के, तो इसको भी फिर डिवाइड करेंगे, फिर उसके बाद उनमें से फिर हम डिवाइड करेंगे, ऐसे एक क्रम के अंदर हम चलते जाएंगे और इसी को हम क्या बोलेंगे, classification की इन ऑर्गेनिजम्स को ग्रुप्स में फिर सब ग्रुप्स में डिवाइड कर दे, करते जाना इनकी करैक्टरिस्टिक्स के आधार पे। ठीक है, तो ये आपका क्या हो जाएगा, classification हो जाएगा। जैसे इस इमेज के अंदर आप चार ऑर्गेनिजम्स को, चार एनिमल्स को देख पा रहे होंगे, एक आपके पास फिश है, डॉग है, एलिफेंट है, हाथी है, चिंपैंजी होगा। ये सारे आपके पास क्या है, मल्टी सेलुलर भी है, साथ ही ये एंडोस्केलेटन वाले भी हैं। क्या इनकी बॉडी के बाहर कंकाल आपको नजर आ रहा है? नहीं आ रहा। अगर हमने बोला एंडोस्केलेटन तो इसका सीधा सीधा मतलब क्या हो गया, जिनकी बॉडी के अंदर कंकाल है, इसको आप स्टडी कर सकते हैं। ठीक, अब लेकिन इनको और आगे डिवाइड कैसे करें? भाई हाथी है वो तो टेरेस्ट्रियल हैबिटेट में रहता है, मछली है वो एक्वेटिक हैबिटेट में रहती है, वो पानी में रहती है, तो ये दोनों अलग-अलग करैक्टरिस्टिक हुई कि नहीं हुई? तो according to, to their habitat हम उनको आगे डिवाइड कर सकते हैं कि नहीं कर सकते? कर सकते हैं। भाई हाथी है, जैसे बोलेंगे कोई एक्वेटिक एनिमल्स तो फिश का नाम आएगा साथ में, क्योंकि फिश कहाँ रहती है, पानी में रहती है, तो आगे डिवाइड हुआ कि नहीं हुआ? जैसे बोलेंगे terrestrial habitat, polar regions, polar regions को चलिए एक बार छोड़ दें तो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में हाथी वो पाया जाता है। पोलर रीजन्स में जैसे पोलर बियर होते हैं, जैसे पेंगुइन्स होती हैं, वो तो अलग तरह से हो गए हैं, तो वो भी एंडोस्केलेटन, उनकी बॉडी के अंदर की तरफ ही कंकाल पाया जाता है। ठीक है, लेकिन इस तरह से धीरे धीरे आप सब ग्रुप्स, ग्रुप्स के अंदर डिवाइड कर सकते हैं इनको, और इस तरह से आपके लिए इन ऑर्गेनिजम्स को पढ़ना, इन एनिमल्स को पढ़ना, ह्यूमन बींग्स को पढ़ना, ये सभी आपके लिए बहुत ज्यादा आसान हो जाता है। तो ये सिंपली आपका कंसेप्ट था evolution and classification. अब नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम ट्रेसिंग इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप को समझेंगे कि जैसे फॉर एग्जांपल कि हमारे पास भी पंजे हैं, ठीक है, लिम्स हमारे पास भी हैं, डियर के पास, हिरण के पास भी लिम्स हैं, ठीक, और लोइन के पास भी हैं, और फिश के पास भी हैं, बर्ड्स को अगर आप देखेंगे तो उनके पास भी हैं, ठीक। लेकिन इसका मतलब इनके एंसेस्टर, एंसेस्टर कौन होते हैं, पूर्वज, तो इनके पूर्वज तो एक ही हैं सभी के, पर इन्होंने अपनी जरूरत के हिसाब से अपने ऑर्गन्स को डेवलप कर लिया है अलग-अलग पार्ट्स में।
मतलब हम, हमारा हाथ देखिए कैसा है, ठीक है, डियर का एक वो बन गया बिल्कुल चलने के लिए, एक नोक बना ली उसने, यानी खुर बना लिया अपना चलने के लिए, ठीक। तो अलग-अलग तरह से उन्होंने डेवलप कर लिया है, ठीक। इसको हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कशन करेंगे, एनालोगस ऑर्गन क्या है, होमोलोगस ऑर्गन्स क्या है। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हैं, और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, बेल आइकन को जरूर प्रेस करिए ताकि सारे नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, have a nice day.